Hello friends, स्वागत है आप सबका Recipesbysandhya में। आज हम बनाने जा रहे हैं flower Tiranga mathri. अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन भी प्रेस कर दे ताकि मेरी आने वाली नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो को पूरा देखें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो स्टार्ट करते हैं हम आज की अपनी रेसिपी। एक बर्तन ले लिया है, छलनी रख लेंगे, दो कप मैदा लेंगे, छान लेंगे। अभी बारिश का मौसम है तो छानना ज़रूरी है। मैदा को छान लिया है। वन टीस्पून नमक, हाफ टी स्पून अजवाइन लिया है। इसे क्रश करते हुए डालेंगे, इससे खुशबू और टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। बीच में ऐसे जगह बना लेंगे। वन फोर्थ कप ऑयल लिया है, ऐड कर लेंगे। सारी चीज़ों को मैदा में अच्छे से मिक्स करेंगे। दोनों हाथों से ऐसे रब करते हुए मिक्स करेंगे। ऐसे रब करने से mathri बहुत ही खस्ता बनता है। कोई बेकिंग पाउडर या कोई बेकिंग सोडा डालने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। मैदा में नमक और ऑयल अच्छे से मिक्स हो चुका है। मैदा को ऐसे मुट्ठी में बांध के देखेंगे, आप देख पा रहे होंगे शेप होल्ड हो रहा है। तो mathri के लिए आटा बिल्कुल तैयार है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए सेमी सॉफ्ट आटा गूंथ लेंगे। ऐसे छींटा मारते हुए पानी डालेंगे, इकट्ठा पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो आटा गीला हो सकता है। आटा में अभी और पानी डालने की ज़रूरत है, पर यहाँ पे मैं आटा को तीन भागों में डिवाइड कर रही हूँ। tiranga mathri बनाना है तो दो भागों में कलर मिक्स करूँगी। एक तो सफ़ेद ही रहेगा, एक में ग्रीन और एक में ऑरेंज। तो mathri के लिए जो आटा होता है सेमी सॉफ्ट होता है, तो गूंथ जाने पर शायद कलर अच्छे से मिक्स ना हो पाए, इसलिए मैं इसी स्टेज पे कलर मिक्स करूंगी। यहाँ पे एक दूसरा प्लेट ले लिया है, एक भाग आटा इसमें रख लेंगे। One pinch orange colour mix करेंगे। अब हल्का हल्का पानी डालते हुए सेमी सॉफ्ट आटा गूंथ लेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। ऑरेंज कलर का आटा मैंने गूंथ लिया है mathri के लिए, एक साइड में रख लेंगे। इसमें दो भाग है आटा का, एक को हमें सफ़ेद ही गूंथना है, दूसरे में हरा रंग मिक्स करेंगे। सफ़ेद वाला भाग अलग कर लेते हैं, इस वाले आटे में हरा रंग मिक्स करेंगे।
Mix करेंगे अच्छे से, फिर पानी ऐड करेंगे। हल्का हल्का पानी का छींटा मारते हुए आटे को गूंथ लेंगे पहले की तरह, जैसे हमने ऑरेंज वाला आटा गूंथा था। हरे कलर का भी डो हमने लगा लिया है। ऑरेंज कलर के डो वाले प्लेट में ही एक साइड में रख लेंगे। सफ़ेद वाला भाग ले लेंगे आटा का, सफ़ेद वाला डो भी लगा लेंगे mathri के लिए, थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए। तीनों का मैंने चिकना लोइया बना लिया है, साइड में रख लेंगे। चकला ले लिया है, सफ़ेद वाला लोइया ले लिया है। बड़ी सी रोटी की तरह बेल लेंगे। रोटी से थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा। बड़ी सी रोटी बेल ली है, आपको थिकनेस दिखाती हूँ। यहाँ पे एक बाउल ले लिया है मीडियम साइज का, कट लगा लेंगे ऐसे, कट लगा लेंगे। इसमें एक्स्ट्रा आटा निकाल लेंगे। एक्स्ट्रा आटा को फिर से ऐसे लोइया बना के रोटी बेल के पूरी कट कर लेंगे। एक एक पूरी को हमें चार भागों में डिवाइड करना है, ऐसे कट लगा लेंगे, प्लेट में रख लेंगे। फिर से दूसरे कलर का लोइया लेंगे, पहले की तरह रोटी बेल लेंगे। बड़ी सी रोटी बेल ली है, फिर से बाउल ले लिया है, कट लगाएंगे, एक्स्ट्रा आटा हटा देंगे। इसकी भी लोइया बना के फिर से रोटी बेल के ऐसे कट लगा लेंगे। थोड़ा सा बाउल का निशान आ गया, इसको साइड से हटा देंगे। पूरी थोड़ा सा ज़्यादा मोटा लग रहा है तो बेल लेते हैं थोड़ा सा। इसके भी एक एक पूड़ियों में आरा तिरछा कट लगा के चार पीस बनाएंगे, प्लेट में रख लेंगे।
हरा रंग वाला लोइया ले लिया है, इसको भी रोटी की तरह बेल लेंगे। हरे कलर की भी रोटी बेल ली है मैंने। बाउल से कट लगा लेंगे, एक्स्ट्रा आटा हटा देंगे। बाद में इसकी भी लोइया बना के रोटी बेल के ऐसे ही कट लगा लेंगे। फिर से पहले की तरह एक पूड़ी में आरा तिरछा कट करके चार पीस में डिवाइड करना है। इसको भी एक प्लेट में रख लेंगे। ऑरेंज कलर ले लिया है, ऐसे रखेंगे, चार पीस रखेंगे। सफ़ेद ले लिया है, सफ़ेद का भी ऐसे चार पीस लगाएंगे। आप दो दो पीस भी लगा सकते हैं। दो दो पीस लगाएंगे तो फ्लावर थोड़ा छोटा बनेगा। फिर ग्रीन की तीनों कलर लगा लिया है। चाकू ले लिया है, ये उल्टा साइड है चाकू का। ऐसे बीचों बीच प्रेस करना है, हल्का सा कट नहीं लगाना है, ऐसे प्रेस करना है। अब इसे हमें फोल्ड करना है, ऐसे पकड़ेंगे और ऐसे फोल्ड करेंगे, हल्का सा प्रेस भी करते रहेंगे। फोल्ड कर लिया है, ऐसे पकड़ेंगे, बीच से हल्का हल्का प्रेस करेंगे ताकि अच्छे से चिपक जाए ये। ऐसे रखेंगे। अब इसे हमें कट करना है, बिल्कुल आराम से कट लगा लेंगे। हाथ से अच्छे से समेट लेंगे इसको, ऐसे गोल गोल कर लेंगे। अब इसकी पत्तियों को ऐसे खोल देंगे। एक लौंग ले लिया है, बीच में ऐसे लगा देंगे। दूसरा पीस ले लिया है, दूसरे पीस को भी समेट लेंगे अच्छे से, ऐसे पत्तियां खोल देंगे ऐसे, बीच में एक लौंग लगा लेंगे। ये बड़ा सा फ्लावर बन गया है हमारा। अब दो पीस का भी बना के देख लेते हैं, एक प्लेट में रख लेंगे। दो पीस का बना के देख लेते हैं। ये दो पीस मैंने सफ़ेद का रखा है, दो पीस ऑरेंज का।
दो पीस ग्रीन का, फिर इस साइड दो सफ़ेद रख लेंगे। ये आपकी अपनी पसंद है, जैसा फ्लावर आप बनाना चाहें, जैसे कलर मिक्सिंग करना चाहें। इसे पहले की तरह चाकू के बैक साइड से प्रेस करेंगे, हल्का सा फोल्ड कर लेंगे ऐसे, बीच से ऐसे प्रेस करेंगे, कट लगा लेंगे, समेट लेंगे अच्छे से। पहले फ्लावर की पत्तियों को खोल देंगे, बीच में एक लौंग लगा लेंगे। बस ऐसे ही सारे फ्लावर mathri तैयार कर लेंगे। मैंने Tiranga Flower mathri बना के तैयार कर लिया है। फ्राई कर लेते हैं। गैस ऑन करेंगे, कढ़ाई रखेंगे, कढ़ाई को गर्म होने देंगे। कढ़ाई गर्म हो चुका है, ऑयल डाल लेंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। ऑयल का टेम्परेचर चेक कर लेते हैं। टूथपिक लिया है, ऐसे डिप करके देखेंगे। अच्छा सा बबल्स उठ रहा है, ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। Tiranga Flower mathri रखेंगे एक एक करके। एक बार में जितना आसानी से फ्राई हो पाएगा उतना ही रखेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम पे कर लेंगे। mathri को अभी बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे, एक साइड से अच्छे से फ्राई होने देंगे। mathri को हल्का सा हिला डुला देते हैं ताकि तले से चिपके नहीं। फ्राई होने देंगे। चेक कर लेते हैं, एक साइड से हल्का सा फ्राई हो गया है। एक एक करके इसे पलट देंगे बिल्कुल आराम से, ताकि फ्लावर टूटे नहीं। सारे फ्लावर मठरियों को मैंने एक एक करके पलट लिया है। थोड़ी थोड़ी देर पे मठरियों को हिला डुला करते रहेंगे ताकि जले नहीं, अच्छे से फ्राई हो जाए और बिल्कुल आराम से, ताकि फ्लावर हमारा टूटे नहीं। mathri अच्छे से फ्राई हो चुका है, निकाल लेंगे ऑयल से बाहर। थोड़ी देर छन्नी को ऐसे ही रखेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो निकल जाएगा। निकाल के एक बर्तन में रख लेंगे।
आप देख पा रहे होंगे कितना सुंदर लग रहा है देखने में। फिर से सेकेंड बैच की mathri रखेंगे और जैसे हमने पहले फ्राई किया था, बिल्कुल आराम से उलट पलट करते हुए सेम तरीके से बाकी की मठरियों को भी फ्राई कर लेंगे। हमारा Tiranga Flower mathri बनके बिल्कुल रेडी है। बहुत ही खस्ता बना है। मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ। आप भी इस तरीके से Tiranga Flower mathri एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching my video.